हेलो फ्रेंट्स यंगर्फाइब के फूल ट्रेंग स्रीज में आपका श्वागत है दोस्तों जैसा कि पिछले वीडियो में हम ने देखा कि निश्टेट फॉर मेरे क्या होता है मिन्स कि हमने उसमें यह भी देखा कि कंट्रोल को कैसे एड करते हैं डैनेमिकली और आज वीड से एड करेंगे डैनेमिकली इस चीट को हम देखने वाले इस वीडियो टुटोरियल में दोस्तों इससे पहले कि मैं इस वीडियो टुटोरियल का स्टार्ट करूं मैं आप से रीक्विस्ट करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने सहोव सब्सक्राइब नहीं किया है तक सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके यूटूब और इमेल हैं मिलती रहे दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो टुटोरियल को तो दोस्तों यह हमारा प्रजेक्ट इसमें हमने क्या किया है दोस्तों की एक हमने है आप देख सकते हैं करने सारे रखा है और दोस्तों इसमें जो फॉर्म ग्रूप भूंगर का उसमें अमने इसका निम ले मृटूप आप इसको मै्नोव ब tussen कोई नाम ले सकतेопас के र Cont British कुछ अप्ने डीकिश भी ले सकते हैं इसके पास हमने क्या Mur packages apply हमां क्लास है का क्लास या इसके बाद फिर यह aard debris में हम फोकस करते हैं जोस्तों कि हम गृश्ट करने वाले हैं यह करने के बाद राइट इसमें क्या कैए दोस्तों की लगा लिया है हमने की फ़र्म का जो जो अगर नहीं है तो इसको क्या करेगा कि फिर अगले बार डीब में क्या किया है कि for loop हमने लगा लिए राइट लेट आइटम रो और from group.controls.item row यह जो आइटम रो आएगा दोस्तों आप.component.ts से आएगा मैं आपको बताओंगा यहां से आएगा आपका यह ठीक है इसमें क्या किया है कि दोस्तों हम गुरूप को हम विल्डर की तरह है विविल्डर के थुरू हमने क्या क्या है कि गूरूप प कि यह इनिट आइटम रोग और ऐसे फंक्सिनल रखा है उसमें बांधर नंबर क्रास जो भी हमने गृउप करके लगा रहा उसी को रिंटर्न करेगा और डालेगा उसे एरोक हमने आइटम के अगरण डाल रखा और इस आइटम रोक हमने क्या है दोस्तों स्टीमिल में उसके कंट्रोल को हम इंडेक्स के अकॉर्डिंग उसको हम लुप चलाया हमने राइट लेट आई इंडेक्स इंडेक्स आपको पता है कि डिवाइड़ पॉल जुरो से स्टार्ट राता है एंजी फॉरक अंदर उसके बाद हमने कुछ टेक्स बोक्स ले रखा है अब देख रहे हैं यहां पर थापर पियसका हमने रॉल नंबर का क्लाजS का मुबाइल नंबर का रएट उसके बाद उसके अवाद lil लिए उसमें इक button लगा रखा है delete का right यह हमने delete का sign लगा रखा है इस तरीके से दिखेगा वहाँ पर हमने फंक्षन कॉल कर रखा डिलीट row इसमें आई हमने pass कर दिया आई क्या है दोस्तों यहां पर आप देख रहें कि इंडेक्स में में कि जिस इंडेक्स पर जो हमारा रोंड होगा उसका इंडेक्स हमारे के एंदर पस होगा उस बेसकर रितक है अमने कर र ninh दोस्तों का आइड नाम का function बनाया हमने उसको call कर लिया अब देखते हैं कि इसमें कर कर रहा है function में तो उसके सबसे पहुत आपको दोस्तों क्या कर ना form array आपको import करना होगा form.angular form library से उसके बाद form group form builder यह तो आपको पता ही है कि हमने आइड कर रखा है पहले भी पता रखा है हमने उसके बाद हमने क्या के अंदर दोस्तों हमने inject कर दिया form builder को और उस form builder के तुरू हमने grouping करके form group में डाल रहे हैं form group हमने रहे हम ले रहा है form group को form group type करना रहा हमने राइट उसके बाद हमने जैसे बताए कि item रोव में हमने आयरे की तरह हमने क्या क्या इन सारे form group यह जो form group बना रहा हमने उसको dot controls items row जो items row है दोस्तों इसको क्या करेगा add कर देगा इसमें control के अंदर find करके डाल देगा right सारे means कि सारे जितने यह सब item rows के अंदर हैं यह सारे हमारे control के अंदर और control dot push कर देंगे हम किसके अंदर इस डॉट इनिट आइटम रोव इसके यह जितना वैलू है यह सारे हम उसको पूश कर देंगे controls के अंदर राइट तो यह क्या करेगा दोस्तों कि एक नया road add कर देगा उसी तरीके से हमने क्या किया है कि delete का एक function बनाया है delete के function में हमने index number type के बना दिया जो कि हमारा आई हमने पास कर रखा ओए यहां पर आएगा उसके बाद हम control में item रोव को find करके रख लिया अब हम control में चेक करें अगर इस ज्यादा है तो क्या करेगा control dot remove at index जिसना index उसको रिमूब कर देगा और नहीं तो बोलेगा कि एक रिकोर्ड कम से कम मंडिटरी है उसको रखना है राइट आप इसको फिर एक वर अच्छे से देख सकते हैं अगर आप राइट करना चाहते हैं तो राइट कर लिजिए क्योंकि यह बहुत इंपॉर्टेट कॉस्चन है और जन् सेब करेंगे दोस्तों उसके बाद हम जो ब्रावजर में चलेंगे यह ब्रावजर एक्टिवेट हो चुका है इसमें देख रहे हैं कि नेम रॉल नंबर क्लास मुबाइल नंबर ड्रीट के बटन एड्रों सब कुछ आ चुका है राइट हमारा कभी की सेनारियों होता है जै अब आप चला जाएगा तो अगर चाहते हैं किसी को डिलीट करेंगे पर क्लिक करेंगे उस फंक्सिन को कॉल करेगा और डिलीट कर देगा फिर आइड करने आप आइड कर सकते हैं अगर आप डिलीट करते जाते हैं तो चेक करेंगे आप आप जैसे डिलीट करेंगे बताएगा कि यह वन रो वन रिकॉर्ड इंडेटरी तो दोस्तों इस तरीके से हम यूज करते हैं नियू रो एड करने के डैनेमिकली आइड को समझ में आगया होगा फिर भी आपके माइ दोस्तों हमने इस कोड कोई से पहले से राइट करके रखा था ताकि हम इसको अच्छे से समझा सकें क्योंकि राइट करने में ज्यादा टाइम हो जाता है तो समझाने में टाइम नहीं लगा पाते हैं राइट दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा तो चलिए दोस्तों अ